हलो दोस्तों आज हम लेकर आए हैं कुकु एब की एक बहुत ही सांदार बेब सीरीज लव लेटर तनय और मिनाक्षी दोनों पती पतनी है कहानी सुरू होती है मिनाक्षी जब गेट खोलती है दर्वाजा खोलती है तो दर्वाजे पर एक बुके मिलता है उसे जिस बुके पर एक लव लेटर चिपकाया होता है मिनाक्षी उसे देखकर उसे डास्ट विन में फेक जती है यही सोच कर कि कोई रोड साइट रोम्यू ने ही इस तरह का हरकत किया होगा और अपने रूम के अंदर चले जाती है फिर अचानक उसे महसूस होता है कि कहीं उसका हस्बेंड ही उसके लिए यह भुके छोड़ा होगा फिर वो उठा कर लाती है और घर में रख देती है इधर तनय अपने गल्फ्रेंड के साथ रोमांस कर रहा है गल्फ्रेंड कहती है कि कब तक ऐसे छुप छुप के हम दोनों मिलेंगे ऐसा क्यों नहीं करते कि तुम अपने पत्नी मिनाक्षी को छोड़ दो और मुझे अपना लो इसे बीच तनय अपने फ्रेंड के पास कॉल करता है और बात करता है जो उसका फ्रेंड है एक ओकील है उससे बात करता है और कहता है कि मुझे अपनी बीबी से तलाक लेना है इसके बारे में क्या क्या करना होगा मुझे बताओ जब तन्य अपने घर आता है तो मिनाक्षी पूरे मूंड में रहती है रोमांस करने के मूंड में लेकिन तन्य उसे भाव नहीं देता और उसे साइड करके भला मुरा कहके साइड कर देता है इस पर मिनाक्षी कहती है कि अब मैं तुम्हारे लायक नहीं रह चुकी मैं तुम्हें बासी लगने लगी होना क्या बात है ऐसा क्या है दोनों में इसी तरह बहुत चलता है और रोमांस नहीं हो पाता अगले दिन जब मिनाक्सी बैठी रहती है कमरे में तो उसके मोवाइल पर अचानक एक मैसेज आता है मैसेज में साद लिखा रहता है कि मैं तुम्हें मार्केट में कल देखा मिनाक्सी को सक होता है कि उसका हर्स्मेंड बातरूम में नहा रहा है बातरूम से ही या छुप छुप के मैसेज मेरे पास कर रहा है वो बातरूम खोलती है अंदर जाती है तो मोवाइल उसे नहीं मिलता इसी तरह दोनों में बहस चलते रहता है और दोनों बातरूम से बाहर आती है और देखती है तो दिवार पे टंगे एक बोर्ड पर कुछ इस तरह का लॉव मेटर लिखा रहता है जिसे देखकर दोनों चौक जाते है और इस एपिसोड की कहानी यहीं खतम होती है यह एपिसोड आपको कैसी लगी अगर आपने पुरा एपिसोड देखा है तो पमेंट में जरूर बताशार लगा hah यह अपिसोड में किया आपको अच्छा लगा वीडियो कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो लाइक और सेर जरूर करना और चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर देना क्यूंकि मैं आपके लिए ऐसे ही ऐसे एक से एक बेब सीरीज का रिवीव एम स्टोरी लेके आते रहता हूं तो चलिए मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में तब तक के लिए इतना ही